दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि सीलिंग फैन स्टेटर को मशीन से कैसे बनाया जाता है, इसमें कैसे कॉयल बाइंडिंग किया जाता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोग के यही बताने वाला हूँ। तो उससे पहले आपको ये देखिए, मेरे पास स्टेटर है सीलिंग फ़ैन का, उस इस पर कसने से पहले आपको पेपर लगा लेना होगा। आप इस पे लगा के भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए मैं आपको इस पे कस कर बताता हूँ कि आपको कैसे कसना है। और उसके बाद ये देखिए, ये जो डाई है, मैंने इसको भी आपको बताऊंगा, सेट करके पूरी जानकारी दूंगा कि आप कैसे इसे बांध सकते हैं। तो चलिए मैं उस पर आपको, तो ये देखिए मैं इसको यहाँ पे कस रहा हूँ, इसके थोड़ा सा पीछे कर देता हूँ। ये आप एडजस्ट कर सकते हैं आगे पीछे स्टेटर के हिसाब से। तो चलिए मैं इसको यहाँ पे कस रहा हूँ।
चलिए मैं इस साइड को टाइट कर देता हूँ। यहाँ से देखिए मैंने इसको कर दिया टाइट। अब यह पूरा तरह से उधर चल गया है। तो मैंने बताया था कि इस खांचा में फंसाना है, तो यहाँ से आपको ये देखिए मैंने इसको फंसा दिया। तो देखिए उधर से कितना ज़्यादा गैप था। अब इसको मैंने इधर यहाँ से ढीला करके, यहाँ देखिए नट दिया हुआ है, यहाँ से नट को ढीला करके अब मैं इसको और उधर कारी घसकाऊंगा।
सटना चाहिए और नीचे में भी ये नीचे करने के बाद सटना नहीं चाहिए, क्योंकि जब ये रिवर्स फॉरवर्ड चलेगा तो उस समय दिक्कत हो जाएगा, फिर तार टूटेगा, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है। अब चलिए ये डाई डाई तो पूरी तरह सेट हो गया है और उसके बाद फिर आपको एडजस्ट करना है कि कौन सा फैन में कितने टर्न देने हैं। उसके लिए यहाँ काउंटर मीटर दिया हुआ है, इसमें आपको कर देना है एडजस्ट। देखिए यहाँ से सभी लिखा हुआ है, आप यहाँ से कम बेस करके यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ।
यहाँ पे तो वह ज़्यादा ढीला नहीं होगा, क्योंकि टाइट लपेटने के लिए यहाँ से आप एडजस्ट करिएगा। और उसके बाद देखिए मैंने कैसे तार को निकाला है। तार निकालने के बाद यहाँ इसमें है आपको फिर इस नीचे में है आपको ले आना है तार को इस साइड और इसमें आपको लपेट देना है। और उसके लपेटने के बाद आपको फिर से यहाँ से ये देखिए यहाँ से आपको फिर ले।